नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Apna Study Lecture YouTube channel में। तो दोस्तों एक बार फिर आज हम आपके साथ एक नए और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो को लेकर, यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बात करेंगे खेत के क्षेत्रफल को बीघा में कैसे बदलें। जैसा कि आप जानते हैं आपके खतौनी में जो क्षेत्रफल होता है वो Hectare में होता है। जब आप लेखपाल या पटवारी से मिलते हैं और अपनी खतौनी ऑनलाइन निकालते हैं या जाके आप तहसील में निकालते हैं तो वहाँ आपकी खतौनी में जो क्षेत्रफल होता है वो आपका Hectare में होता है। अब बहुत सारे व्यूअर, बहुत सारे फ्रेंड्स हमें लगातार कमेंट करते हैं, मुझे पर्सनली कॉन्टैक्ट करते हैं कि सर बीघे में इसका मान क्या होगा, क्योंकि बीघा में ही लोकल, लोकल वैल्यू में ही लोग जानते हैं। ठीक है, कहीं पे कच्चा बीघा चलता है, कहीं पक्का बीघा चलता है। तो बीघे में इसका मान कैसे निकालेंगे इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ समझाऊंगा। साथ ही साथ ये मैं प्रयागराज के लिए यानी प्रयागराज ज़िले के लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ, अन्य सभी उत्तर प्रदेश के ज़िले के लिए भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा वीडियो। अगर आपका आ, कमेंट आता है, अगर आपका कोई प्रश्न आता है तो मैं हर एक ज़िले वाइज भी आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूँगा। तो सबसे पहले आज इस वीडियो में जो बात करेंगे बीघे का मान, यानी प्रयागराज में बीघे की वैल्यू वर्ग मीटर में कितनी होती है, वर्ग गज में कितनी होती है और वर्ग फुट में होती है। साथ ही साथ Hectare के माध्यम से खेत का क्षेत्रफल कैसे आप बीघे में कन्वर्ट करेंगे, इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ समझाऊंगा। अगर आप वीडियो के एंड तक जरूर बने रहेंगे तो सारी चीज़ें सीख पाएंगे। और ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको कहीं नहीं मिलेगी, पूरे यूट्यूब पे छान लीजिएगा। इतना गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि एक्यूरेट वैल्यू आपको यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो अगर वीडियो पूरा देखते हैं, अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा, अगर मेहनत मेरी थोड़ी सी आपको पसंद आती है तो ज़रूर लाइक करिएगा। फ्रेंड्स आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके पहले बताना चाहूँगा कि ये है नया यूट्यूब चैनल मनुस्था लेक्चर्स। आपकी लिंक जो इसके नीचे जस्ट वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। इस चैनल पे आपको जाना है, बहुत सारे हमने वीडियो भी प्रोवाइड किए हैं, आपके जो प्रश्न आते हैं उन पर मैं वीडियो आपको यहीं पर प्रोवाइड करता हूँ, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो देखिएगा, बहुत सारे वीडियो हैं, आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में जो Hectare में अगर डाटा है, जैसे आपके खतौनी में देखा कि आपके खतौनी में, खतौनी पर मैंने बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड किए हैं कि खतौनी को किस प्रकार पढ़ें, खतौनी में क्या क्या खसरा नंबर, अगर कोई आपने लोन ले रखा है, केसीसी ले रखी है तो क्या उसका डिटेल उसमें रहता है, अगर कोई ज़मीन अगर एक व्यक्ति की मृत्यु होने पर दूसरे के नाम ट्रांसफ़र होती है तो क्या उसमें शो करता है। तो बहुत सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी कवर की है, जाके वीडियो जरूर देखिएगा। अगर कोई भी प्रश्न है तो मैं वीडियो जरूर बनाऊँगा, लेकिन आपको कमेंट बॉक्स में आपके प्रश्नों को आ, कमेंट जरूर करिएगा। तो यहाँ पे Hectare में डाटा है जो खतौनी में आपका ये है जीरो दशमलव आठ दो पाँच छः Hectare. अब ये कुल क्षेत्रफल आपका किसमें है, Hectare में है। इसको हमको कन्वर्ट करना है किसमें, बीघे में। तो यहाँ मैं जो बात करूँगा ये उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है प्रयागराज, ठीक है, यहाँ जिसे इलाहाबाद कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा हो ये पूरे ज़िले हैं जो उत्तर प्रदेश के, हर एक ज़िले के लिए अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको निश्चित रूप से वीडियो प्रोवाइड करे, करेंगे। लेकिन सभी ज़िलों में अगर हम बात करें, आप खुद से भी निकाल सकते हैं, खुद से कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं जो इस वीडियो में बताऊंगा उसको आपको सीखना है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है क्या करना है, मैं आपको बता दूं, उसको ध्यान रखना है कि आप अपने लेखपाल या पटवारी, क्योंकि आपके यहाँ उत्तर प्रदेश में लेखपाल चलते हैं, तो लेखपाल से आपको क्या करना है, कांटेक्ट करना है, तहसील में जाके या उनसे फ़ोन पर कांटेक्ट करें, किसी भी प्रकार से करें, और उनसे ये बात पता करनी है कि आपके यहाँ ज़िले में एक बीघे का वर्ग मीटर में कितना वैल्यू होती है। दूसरा, एक लाठे की वैल्यू निकालना है, यानी लाठे का मान कितना होता है। तो ये चीज़ अगर आप पता कर लेंगे तो निश्चित रूप से आप इस वीडियो के माध्यम से पूरा चीज़ अपने आप सीख पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लेखपाल या पटवारी से कांटेक्ट जरूर करिएगा और एक बीघे का वर्ग मीटर में मान जरूर पूछेगा, यही आपको पूरे खेत के क्षेत्रफल को, Hectare को आपको बीघे में बदल देगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपका कुल क्षेत्रफल है, ठीक है, जीरो दशमलव आठ दो पाँच छः Hectare, ये कुल क्षेत्रफल Hectare में है। अब आप जानते हैं कि एक Hectare की वैल्यू दस हज़ार वर्ग मीटर होती है, इस पर हमने भी आपको ऑलरेडी वीडियो प्रोवाइड किया है। तो ये समझ लीजिए कि एक Hectare की जो वैल्यू होती है वो आपका दस हज़ार वर्ग मीटर होती है। अब खेत का क्षेत्रफल किसमें है, Hectare में है, तो ये एक Hectare का वैल्यू है, तो इसमें यानी इस Hectare की जगह आप दस हज़ार से गुणा कर दीजिए। जैसे गुणा करेंगे, यानी जो Hectare में डाटा है, जैसे जीरो दशमलव आठ दो पाँच छः है, तो इसमें आप क्या करेंगे, दस हज़ार से गुणा करेंगे, तो ये कुल खेत का क्षेत्रफल जो हो जाएगा ये आपका बदल जाएगा किसमें, इसको ध्यान रखना है इस बात को कि ये आपका बदल जाएगा वर्ग मीटर में, ठीक है। जैसे वर्ग मीटर में बदलेगा, गुणा करिएगा इसको, ये दशमलव निकालना हटाना तो मैंने ऑलरेडी बताया है, लेकिन आप गुणा करिएगा, कुछ करना नहीं आपको, कैलकुलेटर में आप करिएगा। तो Hectare में जितना है उसमें दस हज़ार से गुणा कर दीजिए, ये क्या हो जाएगा, वर्ग मीटर में चेंज हो जाएगा। अब जब वर्ग मीटर में चेंज हो गया तो आपको क्या करना है, लेखपाल या पटवारी से संपर्क करना है, उनसे पता करना है कि एक बीघे की वैल्यू क्या होती है वर्ग मीटर में। तो जैसा कि अगर उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले की बात करें, इलाहाबाद की बात करें, तो एक बीघे का जो मान होता है यहाँ पे, ये बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर होता है। कितना होता है, बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर। वहीं इसके बगल में प्रयाग आपका बढ़ जाता है प्रतापगढ़, वहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है, पच्चीस सौ उनतीस दशमलव अट्ठाईस वर्ग मीटर, ठीक है। तो हर एक ज़िले की भी अलग अलग होती है, बिजनौर की अलग होती है क्योंकि वहाँ कच्चा बीघा चलता है, पक्का बीघा चलता है। तो आपको क्या करना है, आ, अगर आप नहीं कन्वर्ट कर पा रहे हैं तो आप क्या करिएगा कि लेखपाल या पटवारी संपर्क करने के बाद अपने ज़िले का नाम लिखना है और ज़िले के नाम के बाद एक वो बीघे की वैल्यू वर्ग मीटर में कितनी आती है कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। मैं आपको पूरे कंसेप्ट के साथ आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, या तो मैं आपको पर्सनली आपको मैसेज कर दूंगा कि आपके खेत का क्षेत्रफल Hectare से बीघे में इतना होगा, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए एक बीघे की वैल्यू अगर बात करें 2280 वर्ग मीटर होती है, तो यहाँ कुल खेत का क्षेत्रफल कितना है, 8256 वर्ग मीटर है। तो 8256 में 2280 का भाग कर दें, ठीक है। क्या करना है, भाग करना है। मैं यहाँ पे सिखा रहा हूँ आपको, रटा नहीं रहा हूँ, सिर्फ आपको Hectare को वर्ग मीटर में बदलना है। वर्ग मीटर में बदलने के बाद आपको क्या करना है, जितना वर्ग मीटर में आपका लेखपाल या पटवारी एक बीघे की वैल्यू बताएं उनसे आप उससे भाग कर दीजिए उस क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये बीघे में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी ये कुल खेत का क्षेत्रफल 3 बीघा से ज़्यादा है, यानी 4 बीघे से कम, या तो कहें आप 3.5 बीघे से भी ज़्यादा है। अब वहीं एक बीघे की वैल्यू वर्ग मीटर में या वर्ग फुट में कितना होती है, वर्ग गज में कितना होती है, तो एक वर्ग मीटर में आपका जो मान होता है वो आपका एक वर्ग मीटर में दस दशमलव छिहत्तर उनतालीस ये वर्ग फुट होता है। तो सिंपली इसमें आपको गुणा कर देना है, यानी 2280 में जब दस दशमलव छिहत्तर उनतालीस का गुणा करेंगे तो ये वर्ग मीटर में चेंज हो जाएगा। तो एक बीघे की वैल्यू जो हो जाएगी वो चौबीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस दशमलव उनहत्तर वर्ग फुट हो जाएगा, ठीक है। और वहीं अगर एक बीघे की बात करें वर्ग गज में तो कितना हो जाएगा, ये सत्ताईस सौ छब्बीस दशमलव पचासी वर्ग गज हो जाएगा। ये कैसा आया, कैसे बदल गया, ये तो मैं ऑलरेडी आपको प्रोवाइड किया हूँ, आपने देखा हो तो वर्ग मीटर से वर्ग गज में कैसे बदलें, वर्ग फुट में कैसे बदलें, ये सारा हमने ऑलरेडी प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो ये कुल खेत का क्षेत्रफल आप 3 बीघे से ज़्यादा हो गया। अब इस पूरे खेत के क्षेत्रफल को अगर आप बिस्वा में कन्वर्ट करना चाहते हैं और एक छोटी वैल्यू है, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो 3 बीघा तो पूरा पूरा है, यानी दशमलव के बाद जो वैल्यू है इसको आप बिस्वा में कन्वर्ट कर लीजिए। तो 3 बीघा से ज़्यादा है, 3.5 बीघे से भी ज़्यादा है, तो एक बीघा की वैल्यू जो होती है वो 20 बिस्वा के बराबर होती है। तो दशमलव के मान में जो है उसमें आप 20 से गुणा करेंगे तो जीरो दशमलव छः दो एक जो ये वैल्यू है दशमलव के बाद उसमें हमने 20 से गुणा किया है तो ये बिस्वा में चेंज हो गया, यानी 12 बिस्वा है। 10 बिस्वा होता तो 3.5 बिस्वा बीघा हो जाता, यानी 12 बिस्वा है। तो आपको क्या करना है, तो ये आपका बिस्वा में, अब इसको धूर में कन्वर्ट करना है, यानी दशमलव के बाद देखें यहाँ पे वैल्यू फिर है, यानी 12 बिस्वा से ज़्यादा है ज़मीन। अब धूर में कितना है, तो धूर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, दशमलव के बाद जो वैल्यू है वो एक बिस्वा में 20 धूर होता है, तो गुणा कर दीजिएगा 20 से, तो ये आपका धूर में चेंज हो जाएगा। धूर को विश्वांसी कहा जाता है। अब इसके आगे भी एक होती है कंचवांसी, इसमें भी आपका मान निकल के आ जाएगा, बशर्ते उसमें 20 का गुणा करेंगे दशमलव वाली वैल्यू में तो कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये लंबा प्रोसेस थोड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं आज जो मैं वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ ये आपका उत्तर प्रदेश के प्रयागराज ज़िले के बारे में बताया हूँ। आगे नेक्स्ट वीडियो भी मैं प्रोवाइड करूँगा। आप अपने स्टेट का, अपने प्रदेश का जानना चाहते हैं, अपने ज़िले का जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए। अभी इसी हाल पे वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।